हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मुझे उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। हर हर महादेव। आज हम जानेंगे कि आपके भविष्य में क्या लिखा है जो होकर रहेगा। इसके लिए आपको क्या करना है, स्क्रीन पर दो पाइल्स दिख रही है, उसमें से आपको एक सिलेक्ट करना है। आप जिस भी भगवान को मानते हो उन्हें अपने मन में याद कीजिए और फिर इस दोनों में से एक पाइल्स को सिलेक्ट कीजिए और फिर हम आपको बताएंगे कि आपके भाग्य में क्या लिखा है जो होकर रहेगा। और हाँ दोस्तों, ये एक जनरल reading है, इसीलिए सब कुछ आपको रिलेट करे ऐसा नहीं होगा, तो आपको जो रिलेट करे उतना ही सुनिए या फिर दूसरी पाइल्स चेंज करके सुनिएगा। मुझे उम्मीद है कि आपने पाइल सिलेक्ट कर ली होगी। तो अभी हम देखते हैं कि आपके भाग्य में क्या लिखा है, क्या होकर रहेगा। आप परेशान दिख रहे हो, आप बहुत चिंतित हो, आप सोच रहे हो कि ये तकलीफ खत्म कब होगी, पर आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है my dear. आपकी प्रॉब्लम बहुत ही जल्द दूर होगी। आपको सिर्फ भगवान पे भरोसा रखना है, वो जल्दी से आपकी मदद करेंगे और बहुत जल्द आपकी लाइफ में कोई ऐसा आएगा जो आपकी सारी तकलीफें दूर कर देगा और आपकी मदद करेगा। मुझे पता है कि आप में से कई लोग एक ऐसा अच्छा दोस्त की तलाश में हैं जो आपको समझे, जो आपकी बातें सुने। और आप में से कई लोग ऐसे हैं कि जो परेशान हैं कि वो अपने दिल की बात आखिर बताए तो किसे बताए और किसके साथ शेयर करे। आपके पास ऐसा पर्सन नहीं है जिसको आप अपनी तकलीफ शेयर कर सको। और कई लोग शेयर भी कर रहे हैं लेकिन उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें कोई समझता ही नहीं है, तो अभी वो लोग परेशान हो चुके हैं। मुझे पता है कि आप लोग बहुत तकलीफ में हो, पर आपको चिंता नहीं करनी है क्योंकि एंजल्स और गॉड सब कुछ देख रहे हैं और आपकी तकलीफ बहुत ही जल्द दूर होने वाली है। आपको बहुत ही खुशियाँ मिलने वाली है। खुशियाँ आपका इंतज़ार कर रही है और आप बहुत ही खुश होने वाले हो। आपकी सारी तकलीफें धीरे-धीरे करके दूर भाग जाएगी और आपके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ आने वाली है। तो अभी आपको बस थोड़ा सा इंतज़ार करना है और आपको सिर्फ भगवान पे ट्रस्ट करना है और आपको बस कोशिश करते रहना है और लाइफ से फाइट करते रहना है और हताश बिल्कुल भी नहीं होना है। तो भगवान और एंजल आपका साथ ज़रूर देने वाले हैं। तो अभी आप टेंशन वगैरह छोड़ दो और हैप्पी रहना स्टार्ट कर दो। जितना आप खुद को हैप्पी रखोगे उतनी ही जल्दी आपकी सभी परेशानियां दूर होगी और आप अपने आप को खुश रखोगे तो आप आराम से और शांति से जी पाओगे।
पाइल टू, जिन लोगों ने पाइल टू सिलेक्ट कर ली है, अभी हम उनका भविष्य देखेंगे। उनके भविष्य में आखिर क्या है। अगर भाग्य को देखा जाए तो आपका भाग्य आपका साथ देने वाला है। एंजल्स आपके साथ है और आपके साथ बहुत कुछ बहुत कुछ अच्छा होने वाला है और आपको ढेर सारी खुशियां मिलने वाली है। सिर्फ आपको अपने आप को लव करना है और अपने आप को समझना है। सभी प्रॉब्लम्स दूर होगी और आपको बहुत ही खुशियां मिलेगी। मुझे अभी दिख रहा है कि आप किसी पर बहुत ही डिपेंडेंट हो। आपको ऐसा नहीं करना है और आपको कभी भी सामने वाले को ये नहीं दिखाना है कि आप उसके बगैर नहीं जी सकते हो और वो ही आपके लिए सब कुछ है, वरना वो आपके साथ बहुत बुरा कर सकता है और उसको एक ईगो आ सकता है और आपको इससे आगे जाकर तकलीफ हो सकती है। इसीलिए आपको अपने सेल्फ को, अपने आप को प्रायोरिटी देनी है और अपने आप को समझने की कोशिश करनी है, तो सब कोई आपको समझेंगे और आपको और किसी की ज़रूरत नहीं महसूस होगी। आप अपने आप में इतने स्ट्रांग हो जाओगे कि आपको किसी पर डिपेंडेंट होना नहीं पड़ेगा। इसीलिए आपको इतना समझना होगा कि आपको अपने आप को लव करना है और किसी पर भी डिपेंडेंट नहीं होना है। मुझे पता है कि आप लोग के लाइफ में सब कुछ है, फिर भी आपको किसी की कमी लग रही है। आपको लग रहा है कि कुछ ना कुछ कमी ज़रूर है। आपको पता है वो कमी क्या है? वो कमी है आपका सेल्फ लव। आप हर किसी के लिए सब कुछ करते हैं लेकिन अपने आप को, अपनी सेल्फ को लव नहीं कर पाते हो और यही है आपकी सभी परेशानियों की वजह। तो अभी आपको अपने आप को प्रायोरिटी पर रखना है और अपना ख्याल रखना है। अगर आप अपना ख्याल रखोगे, अपने आप को समझोगे तो आपकी सभी परेशानियों को भी आसानी से समझ पाओगे और आपकी बहुत परेशानियां इससे कम होगी।